हाय हेलो बच्चों, मैं हूं हेमेंद्र शर्मा, आपका स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker पर बच्चों। तो बच्चों देखेंगे आज की इस वीडियो में, ठीक है, तो आज की इस वीडियो में देखेंगे बच्चों हम आपके लिए लेके आए हैं B.Sc, ठीक है, Bsc 3rd year का, Bsc पार्ट 3rd year का, 3rd year का Botany का बच्चों, Botany का सेकंड paper है। किसका? Botany का सेकंड paper है बच्चों Bsc पार्ट 3rd year वालों के लिए। इसमें देखेंगे यूनिट 3rd, ठीक है, यूनिट 3rd और फोर्थ, ठीक है, यूनिट 3rd और फोर्थ जो है हम वीडियो भाग 2 में करवाने वाले हैं, और यूनिट फर्स्ट और सेकंड जो है हमने वीडियो भाग फर्स्ट में करवा दिए, ठीक है बच्चों। तो बच्चों इसमें लास्ट तक देखिएगा, पूरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सभी जो है विकल्पीय क्वेश्चन है और कुछ रिक्त स्थान भी हैं इसमें जिसकी पूर्ति करना है, ठीक है। तो लास्ट तक पूरा वीडियो को देखिएगा, बड़ी मजेदार वीडियो रहने वाली, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, ठीक है, पूरे में वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा, मजे आने वाले हैं पूरी वीडियो में। और बच्चों इसमें हम बता दें आपको, इसकी जो पीडीएफ है वो हमने हिंदी इंग्लिश दोनों में डाली है। आप पीडीएफ को अपने हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ जो है हिंदी इंग्लिश दोनों में है बच्चों, ठीक है, हिंदी में भी पढ़ सकते हैं और इंग्लिश वाले स्टूडेंट भी पढ़ सकते हैं बच्चों, ठीक है। तो आज ही डाउनलोड कर लें पीडीएफ को, क्योंकि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लास्ट तक पूरी वीडियो देखिएगा, वीडियो हिंदी इंग्लिश दोनों में है, ओ सॉरी वीडियो या पीडीएफ हिंदी हिंदी इंग्लिश दोनों में दी हुई है, ठीक है बच्चों। तो देखेंगे पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं बच्चों तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारे आने वाली वीडियोस हैं, नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है। तो देखेंगे पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन दिया है ओपेरॉन का एक समूह जो एक ही रेगुलेटर से नियंत्रित होता है कहलाता है, क्या कहलाता है जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वह क्या हो जाएगा, रेगुलोन, ठीक है, क्या हो जाएगा, रेगुलोन, रेगुलोन इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, रेगुलोन इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है lac operon, lac operon model किसने दिया था, लैक ओपेरॉन मॉडल किसने दिया था, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या होगा, इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों भी क्या रहेगा, जेकाब एवं मोनाड, क्या रहेगा, जेकाब एवं मोनाड, जेकाब एवं मोनाड इसका राइट आंसर रहेगा, जेकाब एवं मोनाड इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, डीएनए सूत्र के संश्लेषण की दिशा होती है, डीएनए सूत्र के संश्लेषण की दिशा होती है तो क्या होती है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा, इसका राइट आंसर जो रहेगा पांच कामा तीन, यानी कि पांच कामा माइनस थ्री, ठीक है, ये इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, डीएनए का वह स्थान जहां आरएनए पॉलीमरेज जुड़कर अनुलेखन आरंभ करता है कहलाता है, क्या कहलाता है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, प्रोमोटर, क्या रहेगा?
प्रोमोटर इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, प्रोमोटर इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, बहुविकल्पी में क्वेश्चन दिया है। पहला क्वेश्चन दिया है हमारा, विडल तथा टाटम में ने एक जीन एक विकर परिकल्पना किस पर अध्ययन के बाद की थी? तो किस पर अध्ययन के बाद की थी ये? राइट आंसर इसका कौन सा रहेगा? इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, न्यूरोस्पोरा। न्यूरोस्पोरा इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लास्ट में साथ साथ में इंग्लिश वाले स्टूडेंट देखते रहिएगा, इंग्लिश वाले स्टूडेंट जरूर देखते रहिएगा। डीएनए के शीघ्र रिप्लिकेशन करने की तकनीक को कहते हैं, क्या कहते हैं जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर कौन सा रहेगा? डीएनए के शीघ्र रिप्लिकेशन करने की तकनीक को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो देखेंगे इसको जो हमारा राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, पीसीआर। क्या कहते हैं? पीसीआर कहते हैं, राइट आंसर होगा हमारा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, ओपेरॉन मॉडल किसने किसके द्वारा दिया गया, यानी कि ओपेरॉन मॉडल जो है वो किसके द्वारा दिया गया, जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है, ऑप्शन नंबर सी, जेकाब तथा मोनाड के द्वारा। किसके द्वारा दिया गया? जेकाब तथा मोनाड के द्वारा दिया गया था। ये राइट आंसर रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, हमारा ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया है रचनात्मक genes, operator genes, regulatory genes, promoter genes आदि संबंधित होते हैं। तो आदि ये आदि किससे संबंधित होते हैं, जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहेगा ओपेरॉन मॉडल से, ठीक है, क्या होगा, ओपेरॉन मॉडल से ही हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, डीएनए रेप्लिकेशन का सर्वाधिक मान्य तरीका कौन सा है? डीएनए रेप्लिकेशन का सर्वाधिक मान्य तरीका कौन सा है? तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो हमारा क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहेगा, सेमी कंजर्वेटिव, सेमी कंजर्वेटिव हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला देखेंगे next question, very important question है बच्चों, लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा, मजे आने वाले हैं पूरी वीडियो में, पूरी वीडियो मजे आने वाले हैं। और लाइक करते रहिएगा वीडियो को, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, शेयर करते रहिएगा साथ साथ में। दिया है नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, डीएनए पॉलीमरेज पॉलीन्यूक्लियोटाइड लाइगेज संबंधित होते हैं, तो किससे संबंधित होते हैं जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों? तो देखेंगे बच्चों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा, जो राइट आंसर रहने वाला वो क्या है, ऑप्शन नंबर बी, डीएनए संश्लेषण से। किससे? डीएनए संश्लेषण से हमारा राइट आंसर रहेगा option number B, option number B हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, मेसेल्सन तथा स्टॉल संबंधित थे, मेसेल्सन तथा स्टॉल संबंधित थे, तो इसमें राइट आंसर हमारा कौन सा रहेगा, इसमें राइट आंसर हमारा कौन सा रहेगा? तो बच्चों देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सी रहेगा, सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन से, सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन से ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहेगा।
अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्न में से द्वितीय संदेशवाहक का उदाहरण है। निम्न में से द्वितीय संदेशवाहक का उदाहरण है, तो कौन सा उदाहरण है जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, तो जल्दी से देखेंगे। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है, वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, all of this, all of this इसका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, I P three को कहते हैं, I P three, I P three को कहते हैं, तो क्या कहते हैं I P three को, जल्दी से देखेंगे, राइट आंसर बताएंगे क्या रहने वाला है। तो I P three को क्या कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहेगा, आंसर नंबर बी हमारा राइट रहेगा। इंसो inositol, inositol first comma fourth comma fifth tripho tripho triphosphate, triphosphate ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। इनसोइटल वन फोर फाइव ट्राइफॉस्फेट ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ओकाजाकी, ओकाजाकी टुकड़े बनते हैं, ओकाजाकी टुकड़े बनते हैं, ओकाजाकी टुकड़े बनते हैं, जल्दी से राइट आंसर बताएंगे कौन सा रहने वाला है। तो राइट आंसर इसका जो होगा बच्चों को क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, डीएनए द्विगुणन से, किससे बनते हैं, डीएनए के द्विगुणन से बनते हैं, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, जीन बनता है, जीन बनता है, तो जीन बनता है कौन सा, कौन से जीन बनता है, राइट आंसर बताएंगे। राइट आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा, फ्रॉम डीएनए, फ्रॉम डीएनए ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, ओपेरॉन ब्लैक इकाई बनी है, ओपेरॉन ब्लैक इकाई बनी है, तो किससे बनी है, राइट आंसर इसका बताएंगे जल्दी से क्या रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, नियामक जीन, संरचनात्मक जीन, ऑपरेटर जीन व प्रेरक जीन, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है ट्रांस, ट्रांसपोजोन्स को प्रायः कहा जाता है, ट्रांसपोजोन्स को प्रायः कहा जाता है, तो इसमें से राइट आंसर कौन सा रहने वाला है हमारा, तो देखेंगे बच्चों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है, जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है वह क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, जंपिंग जीन्स, जंपिंग जीन्स ये हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला फोर्थ यूनिट देखते हैं, पहले बता चुके हैं आपको थर्ड और फोर्थ यूनिट जो है हम वीडियो भाग टू में करवाने वाले हैं, ठीक है, वीडियो भाग टू में करवाने वाले हैं, तो वीडियो भाग टू में फोर्थ और थर्ड यूनिट देखेंगे, तो फोर्थ वाले देखेंगे। इसका पहला क्वेश्चन है, जैव उर्वरक के रूप में किसका उपयोग किया जाता है, तो जैव उर्वरक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है, तो इसमें बता दें नील हरित शैवाल का प्रयोग किया जाता है। किसका किया जाता है, नील हरित शैवाल का, ठीक है, नील हरित शैवाल का प्रयोग किया जाता है। किसका किया जाता है बच्चों, नील हरित शैवाल का प्रयोग किया जाता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लाज्मिड है, प्लाज्मिड है, तो प्लाज्मिड क्या है, अतिरिक्त गुणसूत्र है। प्लाज्मिड जो है वो क्या है, अतिरिक्त गुणसूत्र है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, अतिरिक्त गुणसूत्र, ठीक है।
अतिरिक्त गुणसूत्र, अतिरिक्त गुणसूत्र हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, एक कोशिका से पूर्ण पौधा बनाने का हैवरलैंड का स्वप्न पर आधारित था, स्वप्न पर आधारित था। तो क्या आधारित था? पादप ऊतक संवर्धन। क्या आधारित था? पादप ऊतक संवर्धन। ये देख लो, ये दिया है पादप ऊतक संवर्धन, ये आधारित था, ठीक है, राइट आंसर रहेगा ये। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पर्यावरणीय जैव प्रौद्योगिकी में की मुख्य भूमिका होती है, की मुख्य भूमिका होती है, तो क्या होती है मुख्य भूमिका इसकी? तो इसकी मुख्य भूमिका जो है वो क्या होती है बच्चों? सूक्ष्म जीवी। क्या होती है? सूक्ष्म जीवी इसका राइट आंसर रहेगा, सूक्ष्म जीवी की मुख्य भूमिका होती है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अब बहुविकल्पी में देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है, लास्ट तक देखिएगा पूरी वीडियो को, बड़ी मजेदार वीडियो रहने वाली है। और जल्दी से शेयर करिएगा बच्चों, जल्दी से शेयर करिएगा और लाइक भी करते रहिएगा, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है बच्चों। तो देखेंगे पहला क्वेश्चन हमारा क्या दिया है, जेनेटिक इंजीनियरिंग का उद्देश्य। जेनेटिक इंजीनियरिंग का उद्देश्य है, तो क्या उद्देश्य है जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा? तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा, मानव बीमारियों का जीन बदलकर इलाज करना, यानी कि मानव बीमारियों का जीन बदलकर इलाज करना, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रथम जेनेटिक इंजीनियरिंग से बना हार्मोन है, यानी कि प्रथम जेनेटिक इंजीनियरिंग से बना हार्मोन है, तो कौन सा है हार्मोन जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इसका राइट आंसर जो है वो बच्चों क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर ए रहने वाला है, ह्यूमुलाइन, ह्यूमुलाइन इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा हरित खाद है, निम्न में से कौन सा हरित खाद है, तो इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसका राइट आंसर बच्चों कौन सा रहने वाला है जल्दी से बताएंगे, सभी बच्चे राइट आंसर देंगे, राइट जवाब देंगे। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी रहेगा सेसवानिया, सेसवानिया इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, हरित उर्वरक में फसल उत्पादन में निम्न वृद्धि होती है, यानी कि हरित उर्वरक से फसल उत्पादन में निम्न वृद्धि होती है, कितने प्रतिशत होती है जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका कौन सा रहने वाला है, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहने वाला है, तीस से पचास प्रतिशत, तीस से पचास प्रतिशत इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है बी ए एम से, बी ए एम से जुड़ा हुआ है, ठीक है, तो बी ए एम से जुड़ा हुआ है, क्या जुड़ा हुआ है जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा, राइट आंसर क्या रहेगा इसका जल्दी से बताएंगे।
तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, इंडोमाइकोराइजा, इंडोमाइकोराइजा इसका राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा इंडोमाइकोराइजा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वह एंजाइम जो डीएनए को किसी विशेष बिंदु से काटती है, वह एंजाइम जो डीएनए को किसी विशेष बिंदु से काटती है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा? इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों? तो इसका राइट आंसर जो है वो क्या रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, रिस्ट्रक्शन इंडोन्यूक्लिएज, रिस्ट्रक्शन इंडोन्यूक्लिएज ये इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, निम्न में से जेनेटिक, निम्न में से जेनेटिक वेक्टर कौन सा है? निम्न में से जेनेटिक वेक्टर कौन सा है? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका। इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, चावल के लिए उत्तम जैविक उर्वरक है, चावल के लिए उत्तम जैविक उर्वरक है, तो कौन सा है उत्तम जैविक उर्वरक? जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा। इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए रहेगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए रहेगा एजोला पिनेटा, एजोला पिनेटा इसका राइट आंसर रहेगा, एजोला पिनेटा इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सोमेटिक कोशिका की पूर्ण पौधे में बदलने की क्षमता को कहते हैं, यानी कि सोमेटिक कोशिका की पूर्ण पौधे में बदलने की क्षमता को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? जल्दी से राइट आंसर देंगे, राइट आंसर देंगे इसका क्या रहने वाला है? तो इसका देखेंगे राइट आंसर जो रहेगा वो बच्चों क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, टोटी पोटेंसी, टोटी पोटेंसी इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला next question, southern blast, southern blotting, blotting तकनीक निम्न में से किसको उजागर करने में काम करती है? उजागर करने में काम करती है, तो जल्दी से देखेंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, डीएनए, डीएनए इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है नॉर्दर्न ब्लास्ट, नॉर्दर्न ब्लाटिंग तकनीक किसको उजागर करने में काम आती है? तो नॉर्दर्न ब्लाटिंग तकनीक किसको उजागर करने में काम आती है? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा। इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे बच्चों इसमें जो राइट आंसर रहेगा हमारा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी आरएनए, ठीक है, आरएनए इसका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आरएनए इसका राइट आंसर रहेगा। अगला next question, western blasting, western blotting किसको उजागर करने में काम आती है? किसको उजागर करने में काम आती है? जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों?
तो बच्चों देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, प्रोटीन। प्रोटीन इसका राइट आंसर रहने वाला है बच्चों, प्रोटीन इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है प्लाज्मिड पाए जाते हैं, प्लाज्मिड पाए जाते हैं, तो प्लाज्मिड पाए जाते हैं किसमें पाए जाते हैं, जल्दी से बताएंगे प्लाज्मिड किसमें पाए जाते हैं। तो देखेंगे बच्चों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी ऑप्शन रहने वाला है, जीवाणु में पाए जाते हैं। प्लाज्मिड पाए जाते हैं किसमें पाए जाते हैं, जीवाणु में पाए जाते हैं बच्चों, राइट आंसर रहेगा ये हमारा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है बच्चों पारजीनी पौधे विकसित किए जाते हैं, ठीक है, तो पारजीनी पौधे विकसित किए जाते हैं, तो किसमें विकसित किए जाते हैं, किसके द्वारा विकसित किए जाते हैं, इसका राइट आंसर जल्दी से बताएंगे, इसका राइट आंसर जल्दी से बताएंगे बच्चों, राइट आंसर क्या रहने वाला है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, जीन स्थानांतरण द्वारा, जीन स्थानांतरण द्वारा इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों, जीन स्थानांतरण द्वारा इसका राइट आंसर रहेगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा, ठीक है, लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा, मजे आने वाले हैं पूरी वीडियो में बच्चों। अगला देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया है प्रोब का उपयोग होता है, प्रोब, ठीक है, तो प्रोब का उपयोग होता है बच्चों, किसमें होता है प्रोब का उपयोग, जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर बताएंगे बच्चों, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो प्रोब का उपयोग जो है बच्चों किसमें होता है, जीन के पृथक्करण में भी होता है, रोगजनकों की पहचान में भी होता है और अंगुली छापन में भी होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या रहेगा हमारा, डी हमारा राइट रहेगा, उपरोक्त सभी में डी हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरणीय जैव प्रौद्योगिकी में मुख्य भूमिका होती है, पर्यावरणीय जैव प्रौद्योगिकी में मुख्य भूमिका होती है, तो किसकी होती है मुख्य भूमिका, जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है, मुख्य भूमिका किसकी होती है, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, सूक्ष्म जीवों की, किसकी होती है, सूक्ष्म जीवों की मुख्य भूमिका होती है, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट रहेगा बच्चों। लास्ट क्वेश्चन था इस वीडियो का बच्चों, तो जल्दी से बताएंगे, अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो जल्दी से लाइक करिएगा, शेयर करिएगा बच्चों, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारे आने वाली वीडियोस एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है बच्चों। और बच्चों लास्ट तक पूरी वीडियो देखिएगा, मजे आने वाले हैं पूरी वीडियो में बच्चों, ठीक है, तो शेयर करते रहिएगा, लाइक करते रहिएगा वीडियो, ठीक है। जय हिंद बच्चों, मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।